हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रतिभा। आज हम बनाएंगे जामुन की बहुत ही टेस्टी चटपटी चटकारेदार Chutney Recipe. पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। जामुन की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 15 से 20 जामुन लिए हैं। ध्यान रखें, जामुन आपको ऐसे लेना है जिनमें पल्प ज़्यादा हो। और इसी के साथ हमने 4 लाल मिर्ची ली हुई है, सूखी लाल मिर्च, तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। 2 बड़े चम्मच हमने पाउडर चीनी ली है, आप खड़ी चीनी भी ले सकते हैं। आधा छोटी चम्मच काला नमक है, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक छोटी चम्मच हमने जीरा लिया हुआ है। जीरे को हम भून के इस्तेमाल करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जामुन का जो पल्प है उसे हम इस तरह से चाकू की सहायता से निकाल लेंगे। ये देखिए, मैंने जो जामुन ली है वो अच्छी पल्प वाली है, यानी कि आप देख पा रहे होंगे कि इसकी जो गुठली है वो बहुत ही छोटी है और पल्प इसमें बहुत अच्छा है। तो इसी तरीके से हम सारी जामुन का पल्प निकाल लेंगे और गुठली को आप चाहें तो इसको सुखा के इसका पाउडर भी बना सकते हैं। इसके भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जामुन का पल्प इस तरह से निकाल लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर गैस में हमने एक कढ़ाई रखी है, इसमें हम जीरा डालेंगे। तो जी जो जीरा हमने लिया था वो हमने इसमें डाल दिया है। लो मीडियम फ्लेम में हमें जीरा के अच्छे से ब्राउन कलर होने तक इसे भूनना है। बहुत अच्छी खुशबू आने लगेगी। तो अब हम इसमें ये लाल मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची के बीज हटा करके हमने इसे तोड़ के डाला है, जिससे कि मिर्ची ज़्यादा तीखी नहीं होगी। हल्का सा भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे ये जामुन, जो कि हमने ऐसे जामुन का पल्प निकाल के रखा है, और धीमी आंच में इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो मैं यहाँ पर पाउडर चीनी डाल रही हूँ। इसी के साथ साथ हम नमक और लाल मिर्च पाउडर भी डाल देंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, तीखा नहीं होता है बट कलर अच्छा आता है। तो देखिए, अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब जो चीनी है वो मेल्ट होगी। अगर आपको ज़रूरत लगती है तो आप इसमें 1-2 चम्मच पानी डाल सकते हैं, नहीं तो अगर आप चीनी डाल रहे हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है। चाहें तो आप चीनी की जगह गुड़ भी डाल सकते हैं। ढक कर के इसे 2 से 3 मिनट तक पका लीजिए, जब तक कि जो जामुन है अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ पर मैंने 2 मिनट तक पका लिया है। जामुन भी सॉफ्ट हो गई है और जो हमने लाल मिर्ची डाली थी वो भी सॉफ्ट हो गई है। जब ये मिक्सचर ठंडा हो जाएगा तब हम इसको मिक्सर जार में डालेंगे। ये देखिए, मैंने जार में डाला है। अभी थोड़ा सा गर्म है, ठंडा होने के बाद ही पीसेंगे। थोड़ा सा मैं इसमें सफ़ेद नमक डाल रही हूँ, या आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छा टेस्ट देता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने चटनी को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से थिक है। अगर आप पतला करना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल के एडजस्ट कर सकते हैं। और ये हमारी जामुन की खट्टी मीठी बहुत ही टेस्टी चटनी बनके तैयार है। आप इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। इसे फ्रिज में रख के आप एक हफ्ते तक खा सकते हैं, ख़राब नहीं होगी। अगर आपको हमारी ये जामुन की चटनी की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।